विशाल अपने घर पर आराम से रात का खाना खा रहा था तभी जो है उसकी पत्नी जो थी वो आती है और बताती है कहने लगी आपको पता है गाउं में पिताजी की तब्यत बहुत खराब चल रही है वहाँ घर पर सभी बहुत परेशान है मैं तो कहती हूँ कि आप पिताजी को यहाँ शहर लेके आ जाएए यहाँ पर किसी अच्छे से डॉक्टर से उनका इलाज करा देंगे इस पर विशाल ने कहा हाँ क्यों नहीं यह तो मेरा फर्ज बनता है एक काम करता हूँ कल रात की ट्रेंज से मैं गाउं के लिए निकल जाता हूँ और फिर विशाल की पत्नी ने कहा हाँ यह आइडिया सही रहेगा लेकिन देखो अब आमा बाओ जी को हम यहीं अपने घर पर रखेंगे उन्हें वापिस गाउं नहीं जाने देंगे तो विशाल ने कहा हाँ मैं जानता हूँ कि तुम चाहती हो कि वो यहां हमारे साता कर रहें इस शहर में लेकिन तुम यह भी जानती हो न कि उनको गाउं में ही रहना अच्छा लगता है वो अपने बड़े भाई के साथ गाउं के उस घर में ही रहना जादा पसंद करते हैं पर चलो कोई बात नहीं मैं तुमारी खातिर एक बार उनसे जरूर ये बात कहूंगा तो फिर इसके बाद जो था विशाल खाना खाकर रात को सो गया फिर अगले दिन वो अपना जो है जॉब पर गया और जॉब से आने के बाद देर राज जो है वो ट्रेन से भोलापूर के लिए निकल पड़ा यहाँ पर जो ये जो ट्रेन थी जब वो रस्ते में जा रही थी सब कुछ सही था सब कुस अच्छा चल रहा था विशाल के डबे में एक आदमी बैटा हुआ था गुमसुम सा चुपचाप सा विशाल को लगा कि उसे उस आदमी से कुछ बात करनी चाहिए इससे सफ़ जो है पड़ी अराम से कट जाएगा बात बातों में विशाल ने जब उस आदमी से बात शुरू की तो उसने कहा हेलो भाई साब मेरा नम विशाल है और आपका नाम क्या है इस पर उस आदमी ने कहा मेरा नाम जानकर तुमें क्या करना है चुचाप से बैठे रहो मुझे तुम से कोई बात नहीं करनी तो विशाल ने का अरे इसमें इतना अकड़ के कहने वाली कौन सी बात है मैंने तो सिर्फ आपका नाम ही पूछा था और इस से जादा कौन सा आपका बैंक अकाउंट पूछ लिया था वो आदमी जो है विशाल को गूर कर देखने लगा और फिर वापिस से जो है शान थोकर बैठ गया विशाल मनी मनोस आदमी के बारे में सोचने लगा नजने किस तरीके का इंसान है और फिर तबी जो है अचानक से ट्रेन में एक छटका लगा तो विशाल जो था वो अपनी सीड से थोड़ा इदर उदर हो गया और वो जो सामने जो आदमी बैठ था वो भी तो इसके बाद जो था विशाल खिड़की से बार देखने लगा कि ये जो ट्रेन है किसी सुनसान जंगल में जाकर बीच में रुख गई है तो उससे लगा कि आगे जाकर पता करना चाहिए कि ये क्या हुआ है तो जैसे ही वो खड़ा हुआ तो उस आदमी ने उसे रोब दिया और बोला यहां से कहीं और चानी की ज़र्द नहीं है नहीं तो बहुत पश्टाना होगा तो विशाल ने कहा रहने तो तुमारी बाते मेरी समझ में नहीं आती इसके बाद जो था विशाल अपनी जगह से खड़ा होकर यहां हमार ट्रेन बे खूंद लगा तो उसने देखा कि ट्रेन जो दी जो कि मतलब बिल्कुल खाली थी आँ दूर दूर तक उस आदमी के अलावा और विशाल के अलावा कोई था ही नहीं अब विशाल जो था परिशान हो गया और वो ट्रेन से जैसे नीचे उतरा तो चारो और घना जंगल आसपास एकदम बहानक रूप लेकर उसको नज़र आ रहा था तो तब ही जो है उसके पीछे से वही आदमी आया और बोला जो कि अभी भी ट्रेन में ही खड़ा था बोला कि तुम जल्दी से वापस ट्रेन के अंदर आजाओ नहीं तो तुम्हारी जान को खत्रा है तो विशाल ने कहा कैसा खत्रा यहां तो दूर दूर तक कोई भी नहीं है आगर खत्रा होगा तो सिर्फ तुम से ही होगा अजीव गरीब इंसान इसके बाद यह जो आदमी था विशाल का हाथ पकड़ लिया और उसको अंदर ट्रेन के खीचने लगा विशाल उसकी हरकतों को देखकर कुछ समझ नहीं पा रहा था उसे समझ नहीं आ रहा था कि आदमी क्या करना चाह रहा है तो विशाल उसकी बात को नहीं मानता और वो जो है जंगल में आगे की और जाने लगा अपना हाथ चुरवा कर अब यह जो आदमी था इसे चिंता लग गए विशाल की पता नहीं जंगल में इसके साथ क्या हो तो वो ऐसा सोचते हुए चल दी से ट्रेन से उतरा और विशाल के पीछे दोड़ा तो विशाल जो था अचानक से उसकी नजरों से ओजल हो गया और इधर उतर वो उसको तलाशने लगा फिर तब ही उसे एक चीक सुनाई थी और वो जंगल में आमा उसको तलाशने लगा तो तब ही जो है जखमी हालत में उसने देखा कि विशाल जमीन पर नीचे पड़ा हुआ था उसके माथे में जो है थोड़ी बड़ चोट आई थी तो उसके पास पहुचा और पूछा कि यह किसने किया तो विशाल ने कहा यहां पर कोई था पता नहीं लेकिन कौन उसने मेरे सर पर वार करके मुझे यहां गिरा दिया तो इस पर उस आदमी ने कहा देखो मेरी बात मनो यह जंगल माया भी है यहां पर चलावा है हमें चल्दी से वापस ट्रेन में चलना चाहिए तो इस पर विशान ने कहा लेकिन ट्रेन तो चली ही नहीं रही है वहां कोई भी नहीं है इस पर उस आदमी ने कहा यह सब भी उसका चलावा है हमें यहां से फौरान निकलना होगा अगर हम यहीं रह गए तो जिन्दी की बर के लिए यहीं रह जाएंगे नजर आ रहा था और इस वक्त विशाल जिस हालत में था उसे लगा कि उसे उस अंजान शक्स पर भरुसा कर लेना चाहिए क्योंकि इसके सिवा और कोई उसके पास चाहरा नहीं था तो विशाल उस आदमी को अपना हाथ देता है तो वो आदमी उसको सहारा देकर खड़ा करता है वो जैसे ही खड़ा करता है तो पत्तों में जो है कुछ हिलता हुआ नजर आता है यहां पर दोनों खबरा आ गए और थोड़ा थोड़ा दीरे दीरे वाहां से खिसकने लगे तो तबी जो है उस काले अंधेरे गने जंगल में उन्होंने एक भयानक सी चीज़ को देखा यह ना तो इंसान लग रहा था ना ही जानवर ना जाने क्या चीज़ थी वो आदमी बोला भाई यह जो भी कुछ है बहुत ही भयानक है चल जल्दी यहां से तो इस तरीके से जो है वो दोनों जल्दी से ट्रेन को पकड़ने के लिए पहुँचे तो जब वो ट्रेन में चड़ गए तो तबी जो है वो अचीबो करीब सी चीज़ या जानवर जो था वो भी उनके साथ ट्रेन में चड़ गया दोनों घबराने लगे विशाल ने का भाई ये तो यहां तक आ गया है अब क्या करें अब कैसे इस से पीछा छुड़ा है तो उस आदमी ने का तुम चिंता मत करो मेरे बैग में कुछ है जिससे यह हम तक नहीं आ पाएगा तो वो आदमी विशाल को वहीं पर छोड़कर फॉरण से अपने डबे में गया और अपने बैग में कुछ तलाशने लगा तो तब ही जो है उसने अपने बैग से जो है हनुमन चाली सा निकाली जहां पर विशाल की जान पर आबनी थी वो जो चीज थी वो विशाल पर अचानक से छपट पड़ी और उसका गला दबाने लगी तब ही वो जो शक्स था हनुमन चाली सा लेकर वहां पहुंचा और जोर जोर से हनुमन चाली सा गाने लगा अच्छे तरी किस्ते है जो है उस हनुमन चाली सा को सुनने के बाद वो जो जीव था भयानक वो अचानक से ही उस ट्रेन से दोड़ते हुँ बड़ी तेजी से उस जंगल के और अंदर जाकर कहीं गायब हो गया इस तरीके से विशाल और उस आदमी की जान उस रोज बच गए